आज हम आपको बिल्कुल नए तरीके से बने हुए veg paneer masala tawa burger की रेसिपी बताएँगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है।
हेलो दोस्तों, Ahuja's Recipes में आपका स्वागत है। तो चलिए burger बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम burger के लिए मसाला तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने शिमला मिर्च, गाजर, टमाटर, बॉईल किए हुए स्वीट कॉर्न, हरा धनिया और पत्ता गोभी ले लिया है। अब पैन में हम दो बड़े चम्मच जितना तेल गरम करने के लिए रख देंगे। आप तेल की जगह बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच हींग, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। फिर हम इसमें एक बड़ा चम्मच क्रश किया हुआ अदरक और हरी मिर्च डालेंगे। तीखा आप अपनी पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसमें क्रश किया हुआ लहसुन भी डाल सकते हैं। इसे हम कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे।
इस समय हम गैस का फ्लेम स्लो रखेंगे। फिर हम इसमें आधा कप बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, एक चौथाई कप गाजर और एक कप बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी डालेंगे। आप पत्ता गोभी की जगह प्याज भी डाल सकते हैं। अगर आप प्याज डालते हैं तो आप पहले प्याज को थोड़ा सा भून लें और उसके बाद गाजर और शिमला मिर्च डालें। सब्जियों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर हम सब्जियों को पकाएँगे, जब तक सब्जियाँ थोड़ी सी सॉफ्ट ना हो जाएं। सब्जियाँ अब थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई हैं। अब इसमें हम बॉईल किए हुए स्वीट कॉर्न के दाने वन फोर्थ कप और दो मीडियम साइज़ के टमाटर बारीक कटे हुए डाल देंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। फिर इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक पहले डालने से टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। सब्जियों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे ढककर एक से दो मिनट के लिए स्लो टू मीडियम फ्लेम पर रहने देंगे।
थोड़ी देर के बाद हम इसे खोलकर देख लेंगे तो टमाटर अब अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। टमाटर को हम अंदर ही थोड़ा सा इस तरह से क्रश कर लेंगे। फिर हम इसमें सभी मसाले डालेंगे। तो पहले हम एक चम्मच जितना पाव भाजी मसाला डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया जीरा पाउडर,
आधा चम्मच मिक्स हर्ब्स। आप मिक्स हर्ब्स की जगह पिज़्ज़ा सीजनिंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फिर आधा चम्मच हम इसमें कश्मीरी रेड चिली पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर इसे भी मिला लेंगे।
कश्मीरी रेड चिली पाउडर डालने से इसमें कलर बहुत ही बढ़िया आता है।
ये paneer masala tawa burger बनाना बहुत ही आसान है। ये छोटे बड़े सभी को बहुत ही पसंद आएगा। फिर हम इसमें दो तीन चम्मच जितना पानी डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। पानी डालने से मसाले अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाएंगे। अब वापस हम इसे ढककर करीब एक मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर रहने देंगे। थोड़ी देर के बाद हम इसे खोलकर वापस से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले अब सब्जियों में अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं और सब्जी भी हमारी पक गई है। फिर हम इसमें 50 ग्राम जितना क्रम्बल किया हुआ पनीर डालेंगे। पनीर को मैंने हाथों से थोड़ा सा फोड़ लिया है। फिर 20 ग्राम जितना चीज़, उसे भी हम इस तरह से ग्रेट करके डाल देंगे। पनीर और चीज़ की क्वांटिटी आप अपनी पसंद के हिसाब से ज़्यादा भी डाल सकते हैं। एक चम्मच नींबू का रस डालेंगे और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम अब हम बंद कर देते हैं। मसाला अब बनकर तैयार है। इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। मसाला देखकर ही आपको पता चल गया होगा कि ये कितना बढ़िया और यम्मी बनकर तैयार हुआ है। इसे आप रोटी या पराठा के साथ भी खा सकते हैं। यहाँ मैंने दो burger बन लिए हैं। इतने मसाले में से आप चार जितने burger बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब burger बन को हम बीच से कट कर लेंगे। ये बन आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएंगे। अब इसे हम थोड़ा सा सेक लेंगे। तो तवे पर हम थोड़ा सा बटर लगाएंगे। आप बटर की जगह तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं burger बन को सेकने के लिए। फिर burger बन की दोनों अंदर की साइड्स को हम इस तरह से तवे पर रख देंगे। गैस का फ्लेम हम स्लो टू मीडियम रखेंगे और इसे सेक लेंगे। तो थोड़ी थोड़ी देर में आप इसे इस तरह से थोड़ा सा घुमाते हुए सेक लें। burger बन को हम इतना सेकेंगे। अब इसमें हम मसाला भरेंगे। तो बन की नीचे की साइड्स को हम इस तरह से पाटले पर या फिर प्लेट में रख देंगे। अब तीन चार बड़े चम्मच जितना मसाला हम बन में रखकर अच्छे से इसे सभी तरफ स्प्रेड कर देंगे। अगर आपको स्वीट कॉर्न ना पसंद हो तो आप उसकी जगह ग्रीन पीस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इस पर हम एक चीज़ स्लाइस रखेंगे। फिर burger बन का ऊपर का जो हिस्सा है उसे हम इस पर रखकर हल्के हाथों से दबा देंगे। इसे हम वापस से थोड़ा सा सेकेंगे। फिर से हम तवे पर थोड़ा सा बटर डाल देंगे। अब जो burger हमने तैयार करके रखा है उसे हम तवे पर रखकर सेक लेंगे। तो पहले नीचे की तरफ हम सेकेंगे।
फिर कुछ सेकंड के बाद इसे पलटकर हम दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। ये वेज पनीर tawa masala burger खाने में बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। इसे आप गर्मा-गर्म ही सर्व करें, तभी इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। आप चाहें तो चीज़ स्लाइस की जगह इस पर ग्रेट किया हुआ प्रोसेस चीज़ या मोज़रेला चीज़ भी डाल सकते हैं। तो हमारा veg paneer masala tawa burger बनकर तैयार है। गर्मा-गर्म burger को आप ऐसे खाएंगे तो भी बहुत ही बढ़िया लगेगा, या फिर आप इसे सॉस के साथ भी खा सकते हैं। तो आप भी मेरी इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर एक बार ट्राई करें। छोटे बड़े सभी इसे खाकर बहुत ही खुश हो जाएंगे। देखिए ये burger देखने में ही कितना बढ़िया लग रहा है। आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल सिलेक्ट करें, जिससे मेरे नए-नए रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।